JAI HIND DOSTO, Kaise hain aap log? तो आज हम बात करने वाले हैं साल 2017 में आई एक chilean disturbing film Trauma के बारे में। दोस्तों, अगर आप कमज़ोर दिल के इंसान हैं तो आप इस वीडियो को मत देखिएगा, क्योंकि ये फिल्म काफ़ी डिस्टर्बिंग है। फिल्म की स्टार्टिंग में हमें 1978 चाइल्ड दिखाया जाता है, जहां के डिक्टेटर ने अपनी बीवी को बंदी बना के रखा था। उसने उसका प्राइवेट पार्ट डिस्ट्रॉय कर दिया था, जिससे वो औरत काफी दर्द में थी। वो औरत उससे अपनी जान की भीख मांगती है, लेकिन वो डिक्टेटर उसकी नहीं सुनता। उसके बाद वो अपने बेटे जुआन को बुलवाता है और उसका मुंह चाकू से काट देता है। उसके बाद वो उसे वाइग्रा का इंजेक्शन देता है और उसकी माँ के साथ उससे गलत करवाता है, जिससे उसकी माँ की मौत हो जाती है। फिर हमें 2011 चाइल्ड दिखाया जाता है, जहां एक लेस्बियन कपल कमीला और जूलिया मेकआउट कर रहे होते हैं। कमीला की बहन होती है एंड्रिया, जो उससे बहुत प्यार करती है, और वो सभी अपनी एक कजन मागदा के साथ शहर से दूर वेकेशन मनाने जाने वाले होते हैं। अगले दिन वो सभी वहां जाने के लिए निकल जाते हैं और वो सभी बहुत खुश थे। रास्ते में वो एक बार में जाके उस जगह का पता पूछते हैं तो देखती हैं कि वहां सभी मर्द हैं जो उन्हें घूर रहे हैं। दो बंदे उन्हें आके घेर लेते हैं, लेकिन तभी वहां जुआन आ जाता है जो उन आदमियों को वहां से भगा देता है। दोस्तों, ये वही जुआन है जो उस डिक्टेटर का बेटा था। जब ये लड़कियां बाहर निकलती हैं तो उन्हें एक छोटी लड़की योया मिलती है, जिसके साथ वो थोड़ा खेलती हैं। तभी वहां दो पुलिस ऑफिसर आते हैं जो उन्हें वहां देख के उन्हें सतर्क रहने के लिए कहते हैं, क्योंकि उस इलाके में बहुत कम औरतें होती हैं जिससे मर्द अकेले थे। ऑफिसर पेद्रो एंड्रिया के हाथ पे अपना नंबर लिख देता है ताकि जब उन्हें जरूरत पड़े तो वो उसे कॉल कर सके। कुछ देर बाद ये चारों अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंचते हैं जो जूलिया के अंकल का घर था। एंड्रिया कमीला के होठों पे लगी लिपस्टिक को मिटाती है और उससे कहती है कि वो जूलिया से सतर्क रहे क्योंकि उसे वो पसंद नहीं है। इस पे कमीला चिढ़ जाती है और उसे ज्यादा ना सोचने के लिए कहती है। इधर जुआन आईने में खुद को देख के याद करता है कि कैसे उसका बाप उसे टॉर्चर किया करता था। जब उसकी बहन पैदा हुई थी तो उसके बाप ने उससे जबरदस्ती गलत काम करवाया था, जिसकी वजह से उसके दिमाग पे बहुत असर पड़ा था और वो भी अपने बाप की तरह ही बन गया था। दोस्तों, जुआन का एक बेटा भी होता है जिसे वो वैसे ही ट्रीट करता है जैसे उसका बाप उसे ट्रीट किया करता था। ये बेटा जुआन और उसकी बहन का था, क्योंकि उनकी फैमिली में इंसेक्ट सिस्टम चलता था। जुआन ने अपनी बहन को एक अंधेरे कमरे में बांध के रखा था और उन दोनों की एक दूसरी संतान भी थी जो कि एक नया जन्मा बच्चा था। इधर ये लड़कियां पार्टी करती हैं जहां कमीला सबको बताती है कि वो और जूलिया एक साथ शिफ्ट होने वाले हैं। ये सुन के एंड्रिया उसे कहती है कि माँ को अगर ये बात पता चलेगी तो उन्हें बहुत बुरा लगेगा। कमीला ये सुन के चली जाती है क्योंकि उसे लगता था कि उसकी बहन उसे खुश नहीं देखना चाहती। इधर जुआन अपनी बहन के पास जाके उसे कहता है कि जिस तरह उसने उसे ट्रीट किया है उससे माँ बहुत खुश होगी। इधर लड़कियां रात को पार्टी करती हैं जहां कमीला काफी दारू पी लेती है, जिससे उसकी तबीयत खराब होने लगती है। एंड्रिया देखती है कि जूलिया मागदा के बहुत करीब आ रही है, जिससे उसे बहुत बुरा लगता है। तभी वहां लाइट चली जाती है तो मागदा और जूलिया फ्यूज को ठीक करने जाती हैं।
एंड्रिया कमीला से कहती है कि वो उससे प्यार करती है और वो नहीं चाहती कि उसकी बहन पे कोई आँच आए। कमीला जब उससे पानी मांगती है तो वो उसके लिए पानी लेने जाती है, जहां वो देखती है कि जूलिया और मागदा मेकआउट कर रही हैं। थोड़ी देर में फ्यूज ठीक करने के बाद वो सभी अंदर चली जाती हैं, जहां जूलिया अपना अंग प्रदर्शन करके नाचती है। इधर जुआन का बेटा एक कुत्ते की तरह हरकत कर रहा होता है, जहां भौंकते हुए वो जुआन के पास जाके उसे प्लेजर देता है। उसके बाद जुआन उसे पीटता है और कहता है कि वो तैयार हो जाए। वो दोनों तैयार होके उन लड़कियों के पास जाने के लिए निकल जाते हैं। जब जूलिया निवस्त्र होके नाच रही होती है तो जुआन खिड़की से उसे देख रहा होता है। जूलिया जब उसे देखती है तो वो डर जाती है। तभी जुआन और बेटा उनके दरवाजे के नीचे एक नोट फेंकते हैं जिसमें welcome लिखा होता है। लड़कियां ये देख के डर जाती हैं और दरवाजा खोलने में संकोच करती हैं। तभी वो दोनों दरवाजा तोड़ के अंदर आ जाते हैं और गन से उन्हें डराते हैं। जुआन जूलिया को निवस्त्र होके फिर से नाचने के लिए कहता है तो वो डर के मारे नाचने लगती है। उसके बाद जुआन और उसका बेटा कमीला और मागदा के साथ जबरदस्ती करते हैं, जिसे देख के एंड्रिया और जूलिया बहुत डर जाती हैं। उनका शोषण करने के बाद जुआन एंड्रिया के पास जाके कहता है कि कल वो उसके साथ भी गलत करेगा। उसके बाद जुआन अपने बेटे को किस करता है और वो दोनों सो जाते हैं। थोड़ी देर बाद जुआन उठ के मागदा के पास जाता है और उसे कहता है कि अगर वो उसे मारना चाहती है तो वो उसे मार सकती है। उसके लिए वो गन को टेबल पे ही रख देता है और वापस सोने के लिए चला जाता है। अगली सुबह जब मागदा उठती है तो वो सदमे में होती है। वो टेबल पे पड़ी गन उठा के जुआन पे तान देती है, लेकिन वो उसे मार नहीं पाती क्योंकि उस गन में गोली नहीं होती है। वो दरवाजे के पास जाके खुद को मारना चाहती है कि तभी जुआन उठ के उसे शूट कर देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। उसके बाद जुआन उन तीनों लड़कियों के पास जाके कहता है कि अब वो तीनों अपनी दोस्त के लिए रोएंगी और ये कह के वो अपने बेटे के साथ वहां से चला जाता है। उनके जाने के बाद एंड्रिया पेद्रो को कॉल करके बुलाती है ताकि वो उनकी मदद कर सके। जब वो दोनों पुलिस वाले वहां पहुंचते हैं तो वो लड़कियां उन्हें सब बताती हैं। पेद्रो का सीनियर ये सुन के समझ जाता है कि ये काम जरूर जुआन और उसके बेटे का है, क्योंकि उस पूरे इलाके में वही दोनों थे जो ये कर सकते थे। वो पेद्रो से कहता है कि जुआन एक खतरनाक आदमी है तो उन्हें उससे पंगा नहीं लेना चाहिए, लेकिन पेद्रो उसकी नहीं सुनता क्योंकि वो लड़कियों को इंसाफ दिलाना चाहता था। पेद्रो उन लड़कियों को अपने साथ ले जाता है और उन्हें कहता है कि वो जुआन को पकड़ लेंगे। इधर जुआन उस बार में पहुंचता है जहां उसे योया दिखती है तो वो उसे किडनैप कर लेता है। योया का पिता भागते हुए पेद्रो के पास आके उसे बताता है कि जुआन ने उसकी बेटी को किडनैप कर लिया है और वो अभी बार में ही बैठा है। ये सुन के वो सभी बार में जाके जुआन को मारने का प्लान करते हैं। वो लड़कियों को कार में ही रुकने के लिए कहते हैं और वो सभी बार में जाते हैं जहां जुआन चेयर पे बैठा होता है। जुआन पुलिस से कहता है कि वो सरेंडर करने के लिए तैयार है तो वो उसके पास आके उसे हथकड़ी पहना सकते हैं। पेद्रो का सीनियर उसके पास जाके उसे हथकड़ी पहनाने ही वाला होता है कि तभी जुआन अपनी जेब से चाकू निकाल के उस पर हमला कर देता है, जिससे पेद्रो के सीनियर की मौत हो जाती है।
उसके बाद वो उन सभी पे भी हमला कर देता है, जिससे वो सभी जख्मी हो जाते हैं। फिर वो एक तलवार से दो आदमियों का गला काट देता है और पेद्रो को शूट करके योया को अपने साथ ले जाता है। बाहर वो गाड़ी में बैठी लड़कियों के सामने एक आदमी का कटा हुआ सर रखता है, जिसे देख के वो लड़कियां डर जाती हैं। उसके जाने के बाद ये लड़कियां बार में जाती हैं, जहां पेद्रो को जख्मी हालत में देख के ये उसकी मदद करती हैं। तभी कमीला इनसे कहती है कि उन्हें योया की जान बचानी होगी, नहीं तो वो जानवर उसे भी मार डालेगा। आंद्रिया उससे कहती है कि अगर वो उसके पास गई तो वो उन्हें मार डालेगा, लेकिन जूलिया कमीला का साथ देती है तो आंद्रिया भी योया को बचाने के लिए तैयार हो जाती है। पेद्रो पुलिस स्टेशन में कॉल करके बैकअप टीम भेजने के लिए कहता है और वो चारों जुआन के अड्डे पे जाने के लिए निकल जाते हैं। इधर जुआन अपनी बहन को बेड़ियों से आजाद कर देता है और कहता है कि वो एक लड़की को उसके लिए लाया है ताकि वो उसकी माँ बन के उसकी परवरिश कर सके। जुआन याद करता है कि एक दिन जब उसका बाप उसे गोली चलाना सिखा रहा था तो कुछ विरोधियों ने उन पे हमला कर दिया था, क्योंकि वो चाइल्ड को डिक्टेटरशिप से आजाद करना चाहते थे। गोलीबारी में उन लोगों ने उसके पिता को मार डाला और उसे एक बच्चा समझ के उन्होंने छोड़ दिया, लेकिन तभी उसने एक चाकू उठाया और सबको एक एक करके मार डाला। जुआन ये भी याद करता है कि उसकी माँ ने एक बार उसके पिता का मेडल छू लिया था, जिसकी वजह से उसका पिता भड़क गया और उसकी माँ को उसने सजा दी। जब ये चारों जुआन के अड्डे पे पहुंचते हैं तो पेद्रो को एक लड़की बंधी हुई दिखती है जिसे बुरी तरह मारा गया था। जूलिया और एंड्रिया जब जुआन के बेटे को देखती हैं तो एंड्रिया जूलिया को उसे सेड्यूस करने के लिए कहती है ताकि वो उस पर हमला करके उसे बंदी बना सके। जूलिया उसकी बात मान के उसके बेटे को सेड्यूस करने लगती है, जिससे उसका ध्यान भटक जाता है और मौका देख के एंड्रिया उस पर हमला करके उसे बंदी बना लेती है। वो सभी तय करते हैं कि जुआन से उसके बेटे के बदले वो योया को मांगेंगे ताकि वो योया की जान बचा सकें। तभी जुआन वहां आके उन पे हमला कर देता है तो वो सभी एक कमरे में जाके छुप जाते हैं। जुआन उनसे उसके बेटे को रिहा करने के लिए कहता है तो वो सभी उसकी नहीं सुनते। ये देख के जुआन उनके कमरे में जहरीली गैस छोड़ देता है और उनके कमरे में आके उन्हें शूट करने लगता है, जिससे पेद्रो को गोली लग जाती है और उसकी जान चली जाती है और ये लड़कियां वहां से भागने लगती हैं। तभी उसका बेटा होश में आ जाता है और उन लड़कियों के पास जाके उन पे हमला कर देता है। वो जूलिया को खिड़की से नीचे गिरा देता है, जिससे वो जख्मी हो जाती है। तभी एंड्रिया के हाथ एक ईंट लगती है, जिससे वो जुआन के बेटे का प्राइवेट पार्ट फोड़ देती है, जिससे उसकी भी मौत हो जाती है। उसके बाद एंड्रिया और उसकी बहन योया को ढूंढने लगती हैं। जुआन जब अपने बेटे की लाश देखता है तो उसे बहुत गुस्सा आता है। तभी उसकी नजर जूलिया पे पड़ती है, जो जख्मी हालत में नीचे गिरी होती है। जुआन उसे उठा के अपने साथ ले जाता है और उसे टॉर्चर करता है। जूलिया के चिल्लाने की आवाज सुन के एंड्रिया और कमीला वहां आ जाती हैं और जुआन पे गन तान के वो उसे छोड़ने के लिए कहती हैं। तभी जुआन एक रॉड से जूलिया का मुंह फाड़ देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। ये देख के एंड्रिया उसे शूट कर देती है और हड़बड़ी में एक गोली कमीला को भी लग जाती है, जिससे वो जख्मी हो जाती है।
तभी एंड्रिया को एक बच्चे की आवाज़ आती है तो वो उस कमरे में जाती है, जहां उसे जुआन का बच्चा और उसकी बहन मिलती है। वो जुआन की बहन को शूट करने वाली होती है, लेकिन उसकी बहन उससे अपनी जान की भीख मांगती है तो एंड्रिया उसे छोड़ देती है। एंड्रिया जब वापस कमीला को देखने के लिए जाती है तो देखती है कि वो वहां नहीं है और जुआन की बॉडी भी वहां से गायब है, यानी वो अब भी जिंदा है। तभी उसे कमीला की लाश दिखती है जिसका दिल निकाल के जुआन ने उसे मार डाला था। एंड्रिया अपनी बहन की लाश देख के रोने लगती है कि तभी जुआन उस पर हमला कर देता है। एंड्रिया अपनी जान बचाने के लिए तेजाब की बोतल पे शूट कर देती है, जिससे वो तेजाब जुआन पे गिर जाता है और उससे जलने के कारण उसकी मौत हो जाती है। उसके बाद एंड्रिया उसके बच्चे के पास जाके उसे जान से मारने वाली होती है, क्योंकि बड़े होके वो भी अपने बाप की तरह ही बनने वाला था। तभी पुलिस की बैकअप टीम वहां आ जाती है जो एंड्रिया को गन नीचे फेंकने के लिए कहती है। एंड्रिया उनकी नहीं सुनती तो वो टीम उसे शूट करके मार डालती है। इधर जुआन की बहन योया को लेके घर से बाहर निकलती है ताकि वो उसके साथ रह के उसकी परवरिश कर सके और मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी इस फिल्म की कहानी, जहां जुआन का पिता चाइल्ड का डिक्टेटर था और वो अपने परिवार को बुरी तरह टॉर्चर किया करता था। जुआन भी अपने पिता की तरह ही बना और उसे अपनी बहन से ही उसका बच्चा था। वो अपने बेटे को भी अपने पिता की तरह ही ट्रीट किया करता था और उसके साथ वो गलत व्यवहार भी करता था कि वो आपस में ही बच्चे पैदा करेंगे। दोस्तों ये फिल्म सच्ची घटना पर आधारित है, जहां 1970s में चाइल्ड में ऑगस्टो नाम का डिक्टेटर हुआ करता था, जो कि एक साइको इंसान था। उसने अपने राज में करीब तीस हजार लोगों को टॉर्चर करके मार डाला था और उसने अपने ही परिवार को नहीं छोड़ा था। दोस्तों ये फिल्म इसी घटना पर आधारित है। अगर आपको ये फिल्म देखनी है तो आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहां हमने इस फिल्म को अपलोड कर दिया है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं और ये भी बताएं कि आपको इस फिल्म में सबसे ज़्यादा डिस्टर्बिंग क्या लगा। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।